बुझी शाम भी जल सकती है, तूफानों से कश्ती भी निकल सकती है, होके मायूस यूं ना इरादे बदल, तेरी किस्मत कभी भी बदल सकती है। तो जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। हाँ जी दोस्तों, समय हो चुका है हमारे जीके के क्लास का, तो चलिए फटाफट आप लोग क्लास पे आ जाइए। तो आज हमें लगता है हमारा जो क्लास है वो बिल्कुल ऑन टाइम है, बिल्कुल समय पे आज का क्लास लेके आया हूँ आपके लिए। और मैं आपको बता दूँ, कल हम लोगों ने जो है पार्ट वन में Geography से जो आपका चैप्टर है सॉइल, इसका हम लोगों ने पूरा डिटेल स्टडी किया था। भारत की जितनी भी प्रकार की मिट्टियाँ होती हैं मैंने सब कुछ डिटेल में पढ़ा दिया था। और कल मैंने कहा था कि इस चैप्टर पे कल मैं आपको टॉप टेन क्वेश्चंस करा दूंगा, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आज का जो क्लास है, यदि आप इसे मिस कर देते हैं तो समझ लीजिए कि सब कुछ मिस कर देंगे, क्योंकि एक से दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहाँ से बन सकते हैं। सो फाइनली देर ना करते हुए चलिए हम लोग आज की क्लास को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर मार दीजिए अपने सभी फ्रेंड्स तक। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। दोस्तों, क्या आप सभी को पता है कि पिछले दो साल में अनअकैडमी ने जितने सिलेक्शंस दिए हैं एयरफोर्स, नेवी, एनडीए, एफकेट और सीडीएस में, उतने सिलेक्शंस कोई भी पार्टिकुलर कोचिंग इंस्टीट्यूट कभी नहीं दे सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये सिर्फ पॉसिबल हो पाया है वहाँ पे अवेलेबल टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। तो आप जो है वेट मत करिए, आप भी अपने एग्जाम की तैयारी बेहतर कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ में जुड़ के। तो देर किस बात की, जाइए अभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे अपने आप को रजिस्टर करिए और साथ में वहाँ पे referral code STANDUPCLASSES जरूर यूज कर लीजिएगा, ताकि आप भविष्य में कभी भी जो है यदि अनअकैडमी के प्लस कोर्सेज बाई करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा दस परसेंट का छूट मिल जाएगा। और साथ में इस Referral Code के कारण ही जो है जो डेली फ्री क्लासेस चलती हैं, स्पेशल क्लासेस, वो आप देख पाएंगे। तो अभी जाइए अपने आप को अनअकैडमी पर रजिस्टर करिए। और साथ में मैं आपको बता दूं, जो मुझे एनडीए के कैंडिडेट देख रहे हैं उनके लिए सोलह तारीख से जो है एनडीए डिटेल बैच कोर्स शुरू हो चुका है, नए बैच का दो हज़ार इक्कीस का। तो ये तो आप मिस मत कीजिए, आप देख सकते हैं कितने टॉप एजुकेटर्स मिलकर के आपकी तैयारी करा रहे हैं। सो प्लीज़ अभी से जाइए, आप प्लस कोर्सेज बाई करिए और अपने एनडीए की तैयारी शुरू कर दीजिए। और यहाँ पे एक बैच और शुरू हो रहा है, आप देख लीजिए ट्वेंटी थर्ड दिसंबर से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो ट्वेंटी थर्ड दिसंबर से ये बैच शुरू हो रहा है, Achievers batch, NDA complete batch course है आपका दो हज़ार इक्कीस के लिए। सो प्लीज़ अभी जाइए अनअकैडमी से जुड़िए और अपनी तैयारी बेहतर करनी शुरू कर दीजिए। चलिए तो फिर चलते हैं अपने क्लास की तरफ। हाँ जी भाई, तो सबसे पहले एक चीज़ जरा ध्यान दीजिए, आप लोग बार बार कमेंट कर रहे थे प्लेलिस्ट के लिए कि सर प्लीज़ प्लेलिस्ट बना दीजिए, तो मैंने चैनल के अंदर प्लेलिस्ट बना दिया, आप जाके प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में देख लीजिएगा। जीके का प्लेलिस्ट अलग है, मैथ का प्लेलिस्ट अलग है, ठीक है, दोनों अलग अलग कर दिया मैंने। तो जीके वाले में S S R double A M R, ठीक है, एयरफोर्स वाई ग्रुप और जो Coast guard के डीबी और GD वाले कैंडिडेट हैं वो सभी लोग ये प्लेलिस्ट देखेंगे। और यदि मैथ वाला जो सुबह क्लास ले रहे हैं देवानंद सर, उनकी अगर बात कर लें उस प्लेलिस्ट की, तो उसमें Navy M R, air force Y group और Coast guard डीबी और GD सबके लिए है वो, ठीक है, यानी S S R double A के लिए नहीं है, बाकी सबके लिए है। तो अब देखिए यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है, जो कुछ भी यहाँ पे क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सब आपके जो है कल के डिटेल स्टडी से ही मैंने उठाया है, जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, which fertiliser produce acidity in soil. Hindi और इंग्लिश दोनों में बताऊंगा ताकि आपको दिक्कत ना हो। पूछ रहा है कि फर्टिलाइजर मतलब होता है खाद, ठीक है, तो इनमें से कौन सी खाद जो है क्या करता है, प्रोड्यूस करता है एसिडिटी यानी अम्लता, किसमें, मिट्टी में। तो इनमें से कौन सा खाद जो है मिट्टी में अम्लता प्रोड्यूस करता है, एसिडिटी प्रोड्यूस करता है, Option number A ammonia sulphate, option number B sodium nitrate, option number C calcium ammonia nitrate और ऑप्शन नंबर डी है कैल्शियम नाइट्रेट। तो मैं आपको बता देता हूं कि इसमें से जो आपका अमोनियम सल्फेट है ना, नाइट्रेट मैं बोल रहा हूं सॉरी, जो अमोनियम सल्फेट है ना ऑप्शन नंबर ए वाला, ये बिल्कुल करेक्ट है। ये क्या करता है, ये सॉइल में जो है प्रोड्यूस करता है एसिडिटी, यानी अम्लता प्रोड्यूस करता है, ठीक है, मिट्टी में। चलिए नीचे आ जाइए। तो हमारा अगला क्वेश्चन है which soil is also known as cotton soils. बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मतलब कि ये जो क्वेश्चन है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में हजारों बार पूछा गया होगा, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, किस मिट्टी को कपासी मिट्टी के रूप में भी जाना जाता है। काफी आसान है, कई बार मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो किस मिट्टी को जो है कपासी मिट्टी के रूप में भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए है black soil, option number B alluvial soil यानी जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन नंबर सी लाल मिट्टी और ऑप्शन नंबर डी है आपका रेगिस्तानी मिट्टी। तो इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा आपका ब्लैक सॉइल यानी काली मिट्टी, ठीक है। तो काली मिट्टी को कपासी मिट्टी यानी कॉटन सॉइल्स के नाम से भी जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है which soil is red in colour with a high content of iron oxide and poor in nitrogen and lime. अब देखिए कल ही मैंने आप सभी को पता बताया था, जरा बताइएगा मुझे कि कोई भी मिट्टी कलर में रेड क्यों होती है, क्योंकि उसमें आयरन ऑक्साइड की अधिकता पाई जाती है। मतलब जब आयरन ऑक्साइड जो है पाया जाएगा तभी तो वो लाल होगी, कल ही मैंने आपको बताया था। तो पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी ऐसी मिट्टी है जिसमें आयरन ऑक्साइड की अधिकता पाई जाती है जिसके कारण वो लाल होती है, ठीक है, तथा उसमें नाइट्रोजन और चूने की कमी पाई जाती है। तो ऐसी कौन सी मिट्टी है, कल मैंने आपको पढ़ाया था। तो कौन सी मिट्टी आयरन ऑक्साइड की अधिकता के कारण लाल होती है तथा उसमें नाइट्रोजन और चूने की कमी पाई जाती है। Option number A desert soil, option number B laterite soil, option number C red soil और ऑप्शन नंबर डी है जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, यानी एलुवियल सॉइल। तो कौन सा सही ऑप्शन हो जाएगा आपका, तो वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। तो लेटेराइट मिट्टी में जो है आयरन ऑक्साइड की जो है अधिकता पाई जाती है जिसके कारण वो लाल होती है, परंतु इसमें नाइट्रोजन और चूने की कमी पाई जाती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। तो हमारा अगला क्वेश्चन है which soil is rich in phosphate and calcium but deficient in nitrogen and humus. कह रहा है कि किस मिट्टी में फास्फोट एवं सॉरी फॉस्फेट एवं कैल्शियम की अधिकता होती है परंतु नाइट्रोजन एवं ह्यूमस की कमी पाई जाती है। कल ही मैंने आप सभी को पढ़ाया था। तो किस मिट्टी में फास्फेट और कैल्शियम की अधिकता पाई जाती है परंतु उसमें नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी पाई जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है black soil, option number B red soil, option number C desert soil यानी रेगिस्तानी मिट्टी और ऑप्शन नंबर डी है एलुवियल सॉइल यानी जलोढ़ मिट्टी। तो इसमें से जो आपका ऑप्शन नंबर सी है ना, यानी डिजर्ट सॉइल वाला तीसरा जो है, ठीक है, तो जो रेगिस्तानी मिट्टी है इसमें क्या होता है कि फॉस्फेट और कैल्शियम अधिक पाया जाता है, कल मैंने आपको पढ़ाया था। लेकिन इसमें जो आपका नाइट्रोजन और ह्यूमस है उसकी कमी पाई जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है red soils are red in colour because of. अभी देखिए मैंने आपको अभी जो है पढ़ाया है ऊपर, तो जो लाल मिट्टी होती है वो कलर में लाल क्यों होती है? भाई मैंने सिंपल मैंने आपको बताया कि उसमें आयरन ऑक्साइड की जो है अधिकता पाई जाती है, उसमें आयरन ऑक्साइड पाया जाता है, ठीक है, या फिर उसको फेरिक ऑक्साइड भी आप बोल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए है iron oxide, option number B है मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है हाइड्रोजन ऑक्साइड और ऑप्शन नंबर डी है एल्युमिनियम ऑक्साइड। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका, आईसीएआर यानी the Indian Council of Agriculture Research divides Indian soil into. मैंने कल ही बताया था कि जो आईसीएआर है यानी Indian Council of Agriculture Research है, वो भारतीय मिट्टियों को कितने रूप में बांटा गया है उसके थ्रू, कितने? ऑप्शन नंबर ए है पांच, ऑप्शन नंबर बी छह, ऑप्शन नंबर सी आठ और ऑप्शन नंबर डी सात। तो कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है भारत में, ठीक है, ये, ये किसके द्वारा प्रूव किया गया है? आईसीएआर के द्वारा। कितने प्रकार की? आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। कल मैंने सबका नाम भी बताया था, ठीक है। अगर नहीं जानते हैं तो जाके कल वाला क्लास देख लीजिएगा, आप जो है प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपका, which of the following is not suitable for agriculture. बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कल ही मैंने आप सभी को पढ़ाया था। इनमें से कौन सा जो है एग्रीकल्चर के लिए सूटेबल नहीं है? ऑप्शन नंबर ए रेगिस्तानी मिट्टी, ऑप्शन नंबर बी जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन नंबर सी काली मिट्टी और ऑप्शन नंबर डी है लेटेराइट सॉइल यानी लेटेराइट मिट्टी, ठीक है। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो इसमें से जो आपका ऑप्शन नंबर डी है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। जो लेटेराइट मिट्टी है, ठीक है, वो एग्रीकल्चर के लिए सूटेबल नहीं है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, multipurpose river valley project is referred as temple of modern India by. किसने कहा था कि जो मल्टीपर्पज रिवर वैली प्रोजेक्ट है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। तो किसने कहा था कि जो मल्टीपर्पज रिवर वैली प्रोजेक्ट है वो आधुनिक भारत का मंदिर है, यानी किसने कहा था इन चारों में से? Option number A Mahatma Gandhi, option number B Jawaharlal Nehru, option number C Rajiv Gandhi और ऑप्शन नंबर डी अंबेडकर। तो इन चारों लोगों में से किसने कहा था कि जो मल्टीपर्पज रिवर वैली प्रोजेक्ट है भारत का वो आधुनिक भारत का मंदिर है? किसने कहा था ये, किसके द्वारा कहा गया था जरा बताइए मुझे। तो ये कहा गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है आपका, the state in India having largest area under black soil is. देखिए कल ही मैंने आप सभी को पढ़ाया था कि इनमें से कौन सा राज्य है जहां पे काली मिट्टी, ठीक है, ब्लैक सॉइल है ना, हाँ चलिए ठीक है। तो पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेट है जहां पे काली मिट्टी की अधिकता सबसे अधिक है, मतलब सबसे अधिक मात्रा में काली मिट्टी पाई जाती है, ठीक है, मतलब काली मिट्टी का जो एरिया है वो सबसे अधिक है किस राज्य में। बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Option number A Gujarat, option number B Maharashtra, option number C Karnataka और ऑप्शन नंबर डी आंध्र प्रदेश। तो कहाँ पे काली मिट्टी सबसे ज्यादा पाई जाती है बताइए मुझे। चलिए तो according to the question option number B is correct. कल मैंने आपको बताया था कि जो काली मिट्टी है वो महाराष्ट्र में सबसे अधिक पाई जाती है पहले नंबर पे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, which one of the following soils is ideal for growing cotton. इनमें से कौन सी मिट्टी जो है कॉटन, ठीक है, कॉटन की आ, मतलब कि उपज के लिए, उपज के लिए, ठीक है, फसल के लिए सबसे सूटेबल है, सबसे आइडियल है, सबसे आदर्श है, ठीक है। तो इनमें से कौन सी मिट्टी जो है कॉटन की ग्रोथ के लिए यानी कॉटन उगाने के लिए सबसे मतलब जो है आदर्श मिट्टी है? ऑप्शन नंबर ए रेगुड, रेंगुड मिट्टी, कल ही मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है, रेंगुड मिट्टी जो कि एलुवल सॉइल होता है। ऑप्शन नंबर बी लेटेराइट मिट्टी, option number C desert soil या रेगिस्तानी मिट्टी, और ऑप्शन नंबर डी है पर्वतीय मिट्टी। तो इनमें से कौन सा सही होगा? कॉटन जो है वो किस मिट्टी पे उगाया जाता है, सबसे जो है आदर्श मिट्टी कौन सी है कॉटन उगाने के लिए? तो वो है आपका रेंगुट मिट्टी यानी एलुवल सॉइल, ठीक है। क्या होता है? एलुवल सॉइल जो है सबसे परफेक्ट है कॉटन ग्रोथ के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, in which of the following state is black soil found. इनमें से किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है? ऑप्शन नंबर ए है आपका Jammu and Kashmir, option number B Gujarat, option number C Rajasthan और ऑप्शन नंबर डी है झारखंड। तो इनमें से जो आपका जम्मू कश्मीर है ना, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में काली मिट्टी पाई जाती है। यहाँ पे सिर्फ चार ऑप्शन में पूछा है। चलिए अगला जो हमारा क्वेश्चन है, ये हमारे इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर आप सभी को बताना है, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं भाई, यदि आप जो है क्लास पे पढ़ने आते हो, ठीक है, तो पूरे ध्यान से क्लास लो, उसकी गारंटी मैं लेता हूं कि एग्जाम में जीके में आपके नंबर कम नहीं होने दूंगा। लेकिन सिर्फ यदि जो है क्लास पे वैसे ही इंजॉय करने आते हो तो भाई क्लास मत देखा करो। तो जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, आप में यही कमी पाई जाती है कि आप लोग जो है रिप्लाई नहीं करते, पता होता है तो भी शर्माते हैं, बताते नहीं है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी को कमेंट करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन देखिए क्या है, Tamil Nadu has which type of soil. कल ही मैंने आपको बताया था। तो तमिलनाडु में किस प्रकार की मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है, मतलब किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। ऑप्शन नंबर ए लेटेराइट मिट्टी, ऑप्शन नंबर बी लाल मिट्टी, ऑप्शन नंबर सी काली मिट्टी और ऑप्शन नंबर डी है जलोढ़ मिट्टी यानी एलुवल सॉइल। तो जो सही आंसर होगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी आज के क्लास में बस इतना ही, ठीक है। कल एक नया क्लास शुरू करेंगे, हो सकता है शायद जो है रिवर्स है, नदियां हैं, भारत की नदियों को जो है डिटेल में पढ़ेंगे। बाकी आज का वीडियो पसंद आया तो फिलहाल तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी मिलते हैं फिर नए वीडियो में, यानी कल के क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, शाम को साढ़े छः बजे साइंस की क्लास शुरू हो रही है। कल जो है किसी कारणवश में साइंस की क्लास नहीं ले पाया, ठीक है, बिजली नहीं थी यार, खराब हो गया था। लेकिन आज की जो साइंस की क्लास है उसमें धुआं धुआं पूरा कर देंगे, तो प्लीज़ साढ़े छः बजे आज शाम को साइंस की क्लास लेना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।